हेलो एवरीवन, तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपके लिए gujarat board का हिंदी जो कि क्लास ट्वेल्थ का है, इसके chapter नंबर 8 चार्ल्सटाउन से जोहनिसबर्ग, जिसे लिखा था मोहनदास करमचंद गांधी ने, इसके हम क्वेश्चन आंसर को इसमें करने वाले हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हमने पार्ट वन में कुछ क्वेश्चन आंसर को किए थे। आज हम पार्ट टू में बचे हुए क्वेश्चन आंसर को कंप्लीट करेंगे। तो आइए इसे हम स्टार्ट करते हैं। लिखा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सविस्तार यानी पाँच छह वाक्यों में लिखिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, सिक्रम का टिकट रद्द होने का क्या रहस्य था? क्यों कहा गया था कि सिक्रम का रिकट जो भी टिकट है वो रद्द हो गया है? तो gandhiji के पास सिक्रम का टिकट था। इसके अलावा अब्दुल्ला सेठ ने सिक्रम वाले के नाम तार भी कर दिया था। सिक्रम में सिक्रम कंपनी का गोरा मुखिया भी था। उसने gandhiji से कहा कि उनका टिकट तो रद्द हो गया है। gandhiji ने उन्हें उसे बताया कि उनका टिकट सही है, पर गोरे मुखिया के मन में तो कुछ और ही था। उसकी दृष्टि में तो gandhiji कुली थे। वह नहीं चाहता था कि वे गोरे यात्रियों के साथ बैठे, इसलिए उसने जानबूझकर gandhiji के टिकट को रद्द कर दिया, या उसने ऐसा कहा कि रद्द, आपका टिकट रद्द हो गया है, ऐसा बताया। इस प्रकार gandhiji का सिक्रम का टिकट रद्द हो गया या रद्द होने का रहस्य गोरों के बीच एक भारतीय के बैठने की असहनशीलता थी। इसमें हम देखते हैं कि gandhiji का टिकट सही था, लेकिन गोरे मुखिए ने वो नहीं चाहता था कि gandhiji उन अंग्रेजों के साथ या गोरों के साथ बैठे, उनके बीच बैठे, इसीलिए उसने gandhiji से झूठ कहा कि आपका टिकट तो रद्द हो गया है, जबकि gandhiji का टिकट रद्द नहीं हुआ था। जो गोरा व्यक्ति था वो भी सिक्रम कंपनी का मुखिया था। सिक्रम कंपनी का मुखिया था कौन? गोरा व्यक्ति। और वो नहीं चाहता था कि gandhiji उन अंग्रेज़ों के साथ बैठे, गोरे व्यक्तियों के साथ बैठे। क्यों नहीं चाहता था? क्योंकि उसकी दृष्टि में, उसकी नज़र में gandhiji कुली के समान थे। भारतीयों को अंग्रेज कुली के समान मानते थे और गोरे की नज़र में भी ऐसा ही था। वो gandhiji को कुली के समान मानता था और वो नहीं चाहता था कि वो गोरे यात्रियों के साथ में बैठे। इसलिए उसने क्या किया, उसने जानबूझकर gandhiji को कहा कि आपका टिकट रद्द हो गया है, जबकि gandhiji ने उन्हें ये कहा भी कि नहीं, मेरा टिकट रद्द नहीं हुआ है, लेकिन वो गोरे मुखिए ने उनकी बातों को नहीं माना। और इस प्रकार से हम देखते हैं कि gandhiji का जो सिक्रम का टिकट रद्द होने के पीछे रहस्य था वो यही था कि गोरे, जो गोरा मुखिया था वो उनको सिक्रम में अंदर की तरफ नहीं बैठना या बैठने देना चाहता था। यह जो दृश्य था या यह जो बात हुई थी उनके बीच, तो यह gandhiji के लिए असहनशील थी। gandhiji के लिए यह बर्दाश्त के लायक नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरे मुखिया और gandhiji के बीच झगड़ा क्यों हुआ? क्या कारण था जिससे गोरे मुखिया और gandhiji के बीच में झगड़ा हो गया? दक्षिण अफ्रीका में भारतीयों को कुली माना जाता था। gandhiji भी भारतीय थे। वे सिक्रम में गोरे यात्रियों के साथ बैठे थे। गोरा मुखिया इसे सहन न कर सका। वह gandhiji की सीट या बैठक पर बैठ गया और उसने gandhiji को कोचवान की बगल वाली बैठक पर बिठा दिया, जहां वास्तव में उसे बैठना चाहिए था। gandhiji ने उस अपमान को सहन कर लिया। बाद में उसकी इच्छा वहां बैठने की हुई जहां gandhiji को उसने बिठाया था। उसने एक मैला सा बोरा पैर रखने के पटिए पर बिछा दिया और gandhiji से कहा कि वे अपनी बैठक से उठ जाएं और उस बोरे पर बैठ जाएं। gandhiji इस अपमान को बर्दाश्त न कर सके। इसी बात पर गोरे मुखिया ने गोरे मुखिया से उनका झगड़ा हो गया। तो क्या रीज़न था कि दक्षिण अफ्रीका में जो भारतीय लोग थे उनको कुली के समान माना जाता था, मजदूर के समान माना जाता था, और एक gandhiji वो भी भारतीय थे, भारत के निवासी ही थे। तो सिक्रम के बीच में या सिक्रम में गोरों के बीच में gandhiji को बैठना बैठना या उनको बैठे देख गोरे को बर्दाश्त नहीं हुआ और वे सिकरम में गोरे यात्रियों के साथ ही बैठे थे। तो यह बात देखकर गोरा व्यक्ति था, उससे यह सहन नहीं हुआ, उससे यह बर्दाश्त नहीं हुआ कि कोई भारतीय सिकरम के अंदर गोरे व्यक्तियों के साथ कैसे बैठ सकता है। वह gandhiji के सीट पर जाकर बैठ गया और gandhiji से कहा कि आप तुम कोचवान की बगल वाली सीट पर बैठ जाओ। तो gandhiji कोचवान की बगल वाली सीट पर बैठ गए, लेकिन वास्तव में वो वहाँ बैठना नहीं चाहते थे, लेकिन मजबूरन उनको वहाँ बैठना पड़ा और gandhiji की सीट तो सिकरम के अंदर थी। बाद में gandhiji ने उस अपमान को तो सहन कर लिया कि उसने उसकी जगह छीनकर उन्हें कोचवान के बगल में बिठा दिया, लेकिन जब गोरे व्यक्ति को ये मन हुआ कि उसे सिगरेट पीना था तो वह कोचवान के बगल में जहाँ gandhiji बैठे थे वहाँ जाकर खुद बैठ गए और नीचे एक मटमैला सा बोरा जो बहुत ही गंदा था उसे बिछा दिया अपने पैरों के नीचे और वहाँ पटिए पर बिछा दिया और उस बोरे को दिखाते हुए gandhiji को कहा कि तुम यहाँ बैठ जाओ। लेकिन gandhiji उस बोरे में बैठने के लिए तैयार नहीं थे। उनसे ये अपमान बर्दाश्त नहीं हुआ gandhiji से। तो इसी बात को लेकर जब gandhiji वहाँ उस बोरे में नहीं बैठना चाह रहे थे तो इसी बात को लेकर दोनों में झगड़ा हो गया, गोरे मुखिए में और gandhiji में, दोनों में झगड़ा हो गया इसी बात को लेकर। क्यों? क्योंकि पहली बार तो gandhiji ने बर्दाश्त कर लिया, सहन कर लिया, लेकिन सेकंड टाइम वो बर्दाश्त न कर सके। जब वो वहाँ से नहीं उठे तो दोनों में झगड़ा हो गया। थर्ड क्वेश्चन है आपका, gandhiji ने सिकरम कंपनी के एजेंट को चिट्ठी क्यों लिखी? क्या रीज़न था जो उन्होंने सिकरम के एजेंट को, सिकरम कंपनी है उनके एजेंट को चिट्ठी लिखी? तो अपमान के घूंट पीते हुए gandhiji स्टैंडर्सटन से जोहनिसबर्ग पहुंच गए। उन्होंने सिकरम कंपनी के एजेंट के नाम पत्र लिखा। उसमें उन्होंने उस गोरे की शिकायत की जिसने उनके साथ दुर्व्यवहार किया था। कंपनी वालों से gandhiji ने सुबह की अपनी यात्रा के लिए सिकरम में अंदर की जगह देने का आग्रह किया। उत्तर में एजेंट ने gandhiji को आश्वस्त किया कि कल वह गोरा नहीं रहेगा। कल स्टैंडर्सटन से बड़ी सिकरम आएगी, उसमें उन्हें यात्रियों के साथ सिकरम में अंदर जगह मिलेगी। इस प्रकार एजेंट ने gandhiji को अनुकूल उत्तर प्राप्त हुआ।
gandhiji ने सिक्रम कंपनी के एजेंट को पत्र या चिट्ठी इसलिए लिखी थी, उसका कारण यह था कि जब वह चार्ल्सटाउन से जोहनिसबर्ग की यात्रा कर रहे थे तो चार्ल्सटाउन से जब वे सिक्रम पे बैठे थे तो उनकी सीट अंदर थी, लेकिन वो गोरे व्यक्ति ने, गोरे मुखिया ने उन्हें अंदर नहीं बैठने दिया, उनके उन्होंने उन्हें कोचवान की बगल में बिठा दिया और बाद में उनकी जगह वहाँ से भी उठाकर उन्हें नीचे अपने पैरों के तले बोरा दिया, गंदी बोरी, मटमैली बोरी दी और उसमें उन्हें बैठने को कहा। तो ये चीज़ gandhiji से बर्दाश्त नहीं हुआ। ये घटना आगे ना हो, स्टैंडस्टन से जोहनिसबर्ग के बीच ये घटना ना हो, इसीलिए उन्होंने सिक्रम कंपनी के एजेंट के नाम से पत्र लिखा और उन्होंने शिकायत की, किसकी? उस गोरे मुखिया की जो gandhiji के साथ दुर्व्यवहार किया था, जो गलत व्यवहार किया था, अमानुषिक व्यवहार किया था। कंपनी वालों ने भी gandhiji को आश्वस्त किया, तसल्ली दी कि सुबह जब आप यात्रा करेंगे तो सिक्रम में आपको अंदर ही जगह दी जाएगी, आपको बाहर ऐसी कोई परेशानी नहीं होगी। और उत्तर में एजेंट ने gandhiji को यह तसल्ली देते हुए भी कहा कि आज जो गोरा मुखिया था वह कल नहीं होगा, वह कल इस सिक्रम में नहीं रहेगा, कल स्टैंडस्टन से बड़ी सिक्रम आएगी, आज जो सिक्रम है उससे बड़ी सिक्रम आएगी और उसमें उन्हें यात्रियों के साथ बैठने के लिए जगह मिलेगी। तो gandhiji को सिक्रम कंपनी के एजेंट से भी अनुकूल उत्तर मिला। उनके हिसाब से जैसा वो उत्तर चाह रहे थे उन्हें उनके तर-, तरफ से भी आश्वासन दिया गया, तसल्ली दी गई। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। तो आपको ये क्वेश्चन आंसर समझ में आए होंगे तो प्लीज़ आप इसे लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें। Thank you.